घमंडी जिराफ। एक घना जंगल था। उस जंगल में एक जिराफ रहता था। वह बहुत बड़ा था। उसकी गर्दन बहुत लंबी थी। वह जंगल में जहां जाता वहां पेड़ों पर से हरी हरी पत्तियां खाता था। एक दिन वहां से कुछ भैंसे जा रहे थे। जिराफ को हरे हरे पत्ते खाते देख वे वहां रुक गए और उन्होंने जिराफ से कहा, क्या तुम हमारे लिए कुछ पत्ते तोड़कर दे दोगे? तो जिराफ ने उनकी बात अनसुनी कर दी। भैंसों ने फिर से कहा, क्या तुम हमारे लिए कुछ पत्ते तोड़कर दे दोगे? तो जिराफ ने कहा, नहीं, मैं किसी की मदद नहीं करता। अगर तुम्हें खाना है तो खुद पेड़ पर चढ़ जाओ और खाओ। भैंसों ने कहा, अगर हम पेड़ पर चढ़ पाते तो तुमसे नहीं कहते। तुम्हारी गर्दन बहुत बड़ी है और तुम आसानी से हमें तोड़कर दे सकते हो। जिराफ ने कहा, मैं बहुत खुश नसीब हूं जो मेरे पास बड़ी गर्दन है। जाओ जाओ, तुम अपना घास खाने जाओ। यह सुनकर भैंसे कहते हैं, तुम्हें अपनी गर्दन पर इतना घमंड नहीं करना चाहिए। यह कहकर बेचारे भैंसे वहां से चले जाते हैं। कुछ दिनों बाद गर्मियों के दिन आते हैं और जंगल में सब घास सूख जाते हैं और घमंडी जिराफ बड़े आराम से पेड़ों की हरी हरी पत्तियां खा रहा होता है। उसे देख बेचारे भैंसे कहते हैं, जिराफ भाई, क्या तुम हमें थोड़े हरे पत्ते दे सकते हो? बहुत भूख लगी है, जंगल में सारी घास सूख गई है। लेकिन घमंडी जिराफ कहता, हाँ मुझे पता है जंगल की सारी घास सूख गई है, लेकिन मैं भी क्या करूं? पेड़ों पर भी काफी कम हरी हरी पत्तियां बची है। अगर मैंने तुम्हें दे दी तो मैं क्या खाऊंगा? भैंसे कहते हैं, तुम्हें बुरे वक्त में हमारी थोड़ी तो मदद करनी चाहिए। बड़े गर्दन के कारण तुम बड़े आसानी से हमें दे सकते हो। जिराफ कहता है, अगर आज तुम्हें दे दी तो तुम रोज रोज मांगने लगोगे। जाओ तुम सूखी घास ही खा लो, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। और बेचारे भैंसे वहां से चले जाते हैं। एक दिन एक शेर अपने बच्चे से कहता है, बड़े दिन हो गए कोई बड़ा शिकार नहीं किया और गर्मियों के कारण सारे जानवर अपने अपने घरों में छुपकर बैठे हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम भूखे मर जाएंगे। शेर का बच्चा कहता है, हाँ हमें कोई बड़ा शिकार करना होगा। कम से कम एक हफ्ते तो शिकार करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। और दोनों जंगल में शिकार ढूंढने जाते हैं। शेर को दूर से एक बड़ा जिराफ दिखाई देता है जो पेड़ों पर से हरी हरी पत्तियां खा रहा होता है। जिराफ के बाजू में ही भैंसे सूखा चारा खा रहे होते हैं और शेर बच्चे से कहता है, देखो, वह Giraffe बहुत बड़ा है, हमें मिलकर इसे शिकार बनाना है, काफी बड़ा और भरा भरा है। और sher का बच्चा कहता है, हाँ, इसे देखकर मुंह में पानी आ रहा है। तो चलो इसे दबोच लेते हैं। और sher जोर से दहाड़ता है। sher की दहाड़ सुनकर भैंसे बाजू के एक छोटी गुफा में जाकर छुप जाते हैं और giraffe भी उसी गुफा में जाने का प्रयास करता है, लेकिन अपनी बड़ी गर्दन के कारण वह गुफा में नहीं घुस पाता है और वहां sher और उसके बच्चे आ जाते हैं। Giraffe बहुत डर जाता है और कहता है, मुझे मत मारो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए पेड़ों पर से हरी हरी पत्तियां तोड़कर देता हूँ, मुझे छोड़ दो। और sher हंसने लगता है, कहता है, मूर्ख giraffe, हम मांस खाते हैं, पेड़ के पत्ते नहीं। ये सुनकर भैंसे एक दूसरे से कहते हैं, ये बहुत घमंडी है, जब हमने इसे पेड़ों पर से पत्तियां मांगी तो इसने मना कर दिया, और जब उस पर बनाई तो sher से कहता है पेड़ों पर से हरी पत्तियां तोड़ कर देता हूँ, अब बनने दो इसे sher का शिकार। यह सुनकर दूसरा भैंसा कहता है, नहीं नहीं, हमें उसे बचाना होगा, आखिर वो भी तो हमारे जैसा ही है और वो भी अकेला, हम सब मिलकर उसे बचा सकते हैं, इस कारण उसका घमंड भी चूर हो जाएगा। और सब भैंसे गुफा से बाहर आते हैं और giraffe के साथ खड़े हो जाते हैं और sher से कहते हैं, ये हमारा दोस्त है, तुम क्या इसका शिकार करोगे? हम सब मिलकर तुम्हें यहाँ शिकार बनाएंगे। और सब sher की तरफ दौड़ने लगते हैं और sher और उसके बच्चे अपनी जान बचाकर वहां से भाग जाते हैं। यह सब देखकर giraffe भैंसों की तरफ देखता है। मुझे माफ कर दो, आज तुम सबके कारण मेरी जान बच गई, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। भैंस कहते हैं, तुम्हें अपनी गर्दन पर बहुत घमंड था ना, लेकिन उसी गर्दन के कारण तुम गुफा में नहीं छुप पाए। हमें किसी भी चीज का कभी घमंड नहीं करना चाहिए, बल्कि उसका उपयोग दूसरों का भला करने के लिए करना चाहिए। एकता में ही शक्ति होती है। उस दिन के बाद giraffe और भैंसे अच्छे दोस्त बन गए और giraffe भैंसों को पेड़ों की हरी हरी पत्तियां भी देने लगा और सब खुशी से जंगल में रहने लगे।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी और आप आगे भी इस प्रकार की कहानियां देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।